नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे चनल पे सो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि Amazon Prime एक महिने का अगर आप प्राइम वीडियो देखने के लिए तो पहले मंत का पूरे महिने आपको फ्री ट्राइल दिया जाता है उसके बाद नेक्स मन्त वह पैसा टैबिट होता है और उसको आप डिया करना चाहते हैं कि ताकि आपके बैंक अकाउंट से जो आपने दिया है उसमें आपका सब्कृरियस्ट आपको पंटीन्य नहीं करना है तो आप किस तरह से डीक्तिवर्ट कर सकते हैं और किस तरह से सब्सक्रिप deposit on को बंद कर सकते तो चलिए बोस्तरहां किस तरीके से आपको सब्सकरिब्शन तर बंद करना ए, तो सबthonरा है तो सबसे पहले देखें आपने देखा करें करने प्राइम वीडियोigor में यहां पर देखें, आपको को होगा आपके Amazon app में तो देखिए यहां पर एक है हमारा यह जो Amazon app है यह अगर आपके पास नहीं है डाउनोट कर लिजे और सेम उसी ID से जो ID से अपने सब्सक्रिप्शन एक्टिवर्ट किया है उसी ID से आप लोगन करए और लॉगन करने के बाद आप पेज को ओपन कर लीजे आपका इस तरीके finalement अब यह पे ड Congrats आ घ्राइंगे तो आपको यहां पी नहीं दिखेगा तो आपको करना क्या होगा यहां पर दिके नीची music में नहीं जाना है ना तो prime reading में जाना है ना prime videos में पहला वाला option है prime आपको उसे पर कर देना है click अब इसको click करते हैं देखिए यहां पर क्या होता है अब यहां पर दिखे पूरे options details आपका लिक दिया है इसमें आपका कि 30 days के बाद आपका पैसा कटेगा और यहां पर दिखे आप दिखेंगे चोटा सा ऊपर दिखे लिखा है manage my membership so guys हमको यहीं पर click करना है क्योंकि अगर आप लोग क्या करते हैं यह browse करते हैं नीचे देखते हैं और उनको यह दिखता ही नहीं उनको लगता है कि एक option है बड़ यहां एक option चीपा है इसके अंदर inbuilt तो हमको इस पर click करना है click जैसे ही करेंगे आपका एक नया page खुलेगा यहां पर दिखें यह सारी चीजे बताया है इसमें कि क्या क्या है इसमें और क्या आपका यह होगा पैसा टेबिट होगा तो यह कहां पर लिखा हूं आपको दिखाता हूं दिखें यहां पर नीचे लिखा है 13 days left in your head trial तो मेरा जो ट्रायल का सब्सक्राइब मैंने लिया है तो मेरा अभी भी 13 days बाकी है फिर भी मैं आपका यह वीडियो में आपको डीक्टिवर्ट करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से करते हैं यहां पर नीचे लिखा है 24 जैनवरी को है और यहां पर दिखें और नीचे मैने मैं लिखा है मेंबर्शिप में Update, Cancel & More तो हमें यहां पर क्लिक करना है है यहां पर क्लिक करते ही दिखी यहां पर आ रहा है वो सारे option हटा दिये जाएंगे सो मैं इस पर click करता हूँ और ये remind वाला option हटा देता हूँ और मैं end पर click करता हूँ so end पर click करने के बाद देखते हैं क्या यहाँ पर आता है क्योंकि यह अब यहाँ पर देखी क्या लिखा है अब यहाँ पर पूछ रहा है संतोस are you sure you want to end your free trial so guys यह हमें free trial तो end ही करना है तो हम नीचे देखते हैं यहाँ पर क्या option दिया है उसके बाद नीचे देखे यहाँ पर वापस अगें यह पूछ रहा है कि keep me free trial और नीचे second वाला लिखा end my free trial now या फिर remind me later अगर आपको mind change रहता है आपको वापस रखना है तो आप यहाँ पर remind me later कर सकते हैं so मैं second वाले पर क्लिक करता हूँ end my free trial now देखते हैं यहाँ पर क्या option चाहता है so यहाँ पर देखे फिर बोल रहा है संतोस before you go consider switching to monthly plan अब देखे मुझे क्या option देखा है आपको one years का plan नहीं चाहिए आप monthly plan लेके चलाइए मताब basically वो क्या चाहता है कि customer हमारे लूज ना हो so यहाँ भी देखे मुझे एक option दे रहे कि आप 179 पर मन्त दीचे और आपका जो ही यह जैनुरी को कटेगा बढ़ यह अभी मुझे नहीं चाहिए तो यहाँ पर अगर आप monthly plan के साब जाना चाहते हैं यहाँ पर click कर सकते हैं otherwise यहाँ पर continue to cancel पर click कर रहा है so मैं यहाँ पर कर देता हूँ click इसके बाद देखते हैं क्या दिखाता है देखी यह third time पूछ रहा है तीक मतब तीन बार वो option दिया है तीन बार वो confirmation एक बार में confirmation दिया है तीन बार option दिया है कि आपको करना है क्या दुबारा भी पूछा है कि आप ऐसा plan कर लिए तीसरी बार भी पूछ रहा है confirm free trial cancellation अभी वक्त हैं आप यहाँ से back कर सकते हैं अगर आप करना चाहें तो सो अभी देखे मैं यहाँ पर cancel पर कर रहा है देखते क्या होता है सो यह मैंने कर दिया cancel पर क्लिक अभी यहाँ पर देखे क्या लिखा है यूर free trial has been cancelled यूर free trial has ended and you are your card will not be charged सो मेरा जिस card से verify किया गया था जब subscription मैं ले रहा था आप भी किये होंगे तो आपका net banking या फिर UPI या फिर card के दुरूर तो जिसके दुरूर भी आपने किया होगा वहां से आपका यह लिख क्या option मैंने card से किया था यहाँ पर लिख क्या your free trial has ended and your card will not be charged so it's mean क्या होगा कि मेरे कार्ट से अभी जो मेरा 24 को पैसा कटने वाले थे वह अभी नहीं कटेंगे बट इसमें क्या benefit मेरा लॉस होगया कि मेरा 13 देस था मैं 13 देस और देख सकता था प्राइम वीडियो बट गाइस यह सिर्फ वीडियो आपके लिए नौलेज के लिए मैं बना पाऊं इसके लिए मैंने अपने जो प्राइम सब्सक्रिप्शन का था वह कैंसल कर दिया है इसके लिए नो वरीस वापस सब्सक्रिप्शन ले लूँगा तो गाइस आपको वीडियो समझ में आया होगा इसका प्रोसेश जो आपको बहुत इजी था आप खुद से आप अपने मोवाइल में अपने लैप्टॉप पे अपने कंपेटर पे कर सकते हैं तो दोस्तों चै झाल